Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Conveyor Belt के Take-up length के बारे में। Conveyor Belt takeup length calculation का फॉर्मूला जानेंगे और मैं आपको कैलकुलेट करके एक एग्जाम्पल के थ्रू दिखाऊंगा भी, यहाँ पर बताऊंगा भी कि आप किसी भी Conveyor Belt का Take-up का लेंथ कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर इतनी लंबी Conveyor Belt है तो उसका Take-up का जो लेंथ रहेगा वो कितना होना चाहिए कम से कम, है ना। तो ये वीडियो उसी के ऊपर है। Conveyor Belt से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर Conveyor Belt पर जा कर के देख सकते हैं, है ना। तो ये वीडियो फिलहाल इस, इसके ऊपर है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम फॉर्मूला जो है वो जान लेते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है Take-up length का belt length multiply by elongation percentage, है ना। बेल्ट लेंथ यानी कि आपका जो Conveyor Belt है उसका टोटल लेंथ, कितना लंबा Conveyor Belt है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे इलोंगेशन परसेंटेज से। तो जो Conveyor Belt का इलोंगेशन परसेंटेज होता है वो होता है 1.5%। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं belt length centre to centre, यानी हेड पुली से लेके टेल पुली तक का distance multiply by 1.5 upon 100। तो चलिए एक एग्जांपल के थ्रू हम समझते हैं। तो हम समझ लेते हैं, देखिए ये स्क्रीन पर जो है ये हमारा एक Conveyor Belt है ना। Conveyor Belt का पूरा फ्रेम है, ये हेड पुली है, ये टेल पुली है। मान लेते हैं हेड पुली से लेकर टेल पुली का जो डिस्टेंस है दोनों का बीच का वो है 100 मीटर, ठीक है। तो अब फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर देते हैं। Take-up length is equal to belt length centre to centre जो है 100 मीटर मल्टीप्लाई बाय इलोंगेशन परसेंटेज जो कि है 1.5 अपॉन 100। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1.5 मीटर। यानी कि ऐसा Conveyor Belt जिसका हेड से टेल पुली तक का जो सेंटर डिस्टेंस है 100 मीटर है, उसमें जो उसका Take-up का लेंथ होगा, minimum length of Take-up, वो 1.5 मीटर है, है ना। आपको 1.5 मीटर मिनिमम रखना है, उससे आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको 1.5 मीटर ही रखना है, आपको मिनिमम 1.5 मीटर रखना है। आप 1.5 मीटर से ज़्यादा भी रख सकते हैं, 3 मीटर भी रख सकते हैं, 2 मीटर, 4 मीटर, ऐसे है ना, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। क्योंकि क्या होता है, Take-up का एक और फंक्शन होता है, जब कभी भी आपका बेल्ट में छोटा मोटा वियर आ जाए, अगर आपको कट करके फिर से बेल्ट ज्वाइन करना हो तो एक थोड़ा सा रिजर्व वहाँ पर बेल्ट रखा जाता है Take-up में। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी Take-up length calculation की, मिनिमम लेंथ ऑफ Take-up के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर 1% भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।